Hello friends, welcome to my YouTube channel Sonam's kitchen corner में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं गोभी के क्रिस्पी करारे भरवा पराठे। देखिए, एक पराठा मैं आपको तोड़कर चेक कर कर दिखाती हूँ। देखिए, देखने में ये एकदम परफेक्ट बने हुए लग रहे हैं। इसमें जो हमने स्टफिंग भरी है उससे हमारे ना पराठे फटे हैं, ना साइड से हमारी कोई भी स्टफिंग निकली है। देखिए, मटेरियल भी इसमें हमने इस अच्छे से भरा हुआ है अंदर। चलिए, इसको हमने आज किस तरह बनाया है इसकी पूरी रेसिपी मैं आपको बताऊंगी। अगर आप मेरे चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो बेल आइकन पर जाकर प्रेस करना ना भूलिएगा। इसके लिए सबसे पहले हमने दो कप आटा लिया है। एक चम्मच इसमें हम नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। और एक चम्मच इसमें हम अजवाइन डालेंगे। अजवाइन डालने से जब हम आटा गूँथते हैं उसके बाद जब जो पराठा खाया जाता है उसको डाइजेस्ट करने में ये अच्छी रहती है। इस तरह से हम थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें डालकर एक स्मूथ सॉफ्ट डो बनाएंगे। पानी की क्वांटिटी आप थोड़ी-थोड़ी कर कर डालिए, एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालें, नहीं तो इसमें लम्स हो जाती हैं। इस तरह से आप थोड़ा-थोड़ा पानी कर कर एक इसका स्मूथ डो बना लीजिए। आटा गूँथने में भी हमने इसमें ज़रा सा भी ऑयल नहीं डाला है। आप इस तरह से एक बार जिस तरह से मैंने बनाए हैं एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा, आपके पराठे एकदम परफेक्ट बनेंगे। थोड़ा सा पानी इसमें भी हम और डालेंगे और इसी तरह से इसको अच्छे से चार से पाँच मिनट तक अच्छे से मैश करेंगे। जितना अच्छे से आप इसको मसल मसल कर मारेंगे आटा हमारा उतना ही अच्छा परफेक्ट डो बनकर तैयार होता है। इस तरह से मारकर इसको हम पंद्रह मिनट के लिए ढककर रख देंगे। चलिए, जब तक हमारा आटा सेट होगा इसके लिए हम स्टफिंग तैयार करते हैं। देखिए, ये मैंने ताज़ा फ्रेश गोभी लिया है। इसको मैंने काटने से पहले ही अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया था, जिससे कि जो इसमें पानी होता है अच्छे से निकल जाए। पानी के साथ तुरंत धोने के बाद जब हम पराठे बनाते हैं तो उसमें पानी का अंश रह जाता है, जिससे कि स्टफिंग में हमारे पानी रहता है और पराठे हमारे फटने लगते हैं। इसलिए आप गोभी के पराठे बनाने से पहले ही इसको अच्छे से धोकर साफ़ कर लीजिए। इस तरह से मैंने इसके डंठल निकाल दिए हैं और इसके चार पीस कर लिए हैं। इसी तरह से हम अपने दोनों गोभी को साफ़ कर लेंगे और डंठल को साइड से हटा देंगे। देखिए, इस तरह से हमने इसके गोभी के पीस पीस कर लिए हैं। अब इसको हमें महीन महीन बारीक बारीक ग्रेट करना है। आप इसे अपने अकॉर्डिंग कर सकती हैं। मैंने इसको मीडियम साइज़ में ग्रेट किया है, ना ज़्यादा बारीक किया है ना ज़्यादा मोटा किया है। देखिए, इस तरह से आपको इसको महीन महीन ग्रेट कर लेना है। आपने देखा होगा अक्सर इसमें लोग बार नमक डालकर इसका पानी निचोड़ कर रखती हैं अलग। हमें इसमें ऐसा कुछ नहीं करना है। एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालनी है थोड़ा सा अदरक हमने इसके साथ घिसकर डाला है और थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और इसको इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप एक चम्मच नमक डालेंगे, नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और एक चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे, जिससे कि एकदम पराठे हमारे एकदम चटपटे स्पाइसी बनेंगे और इसको इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस इतना ध्यान रखिए आप, जब भी आप पराठे बनाएं इसमें नमक तुरंत डालकर बनाएं आप, रखने के बाद ये पानी छोड़ सकता है। और इस तरह से आप बनाएंगे हमारी स्टफिंग एकदम परफेक्ट बनेगी, बिल्कुल भी आपको इसमें पानी की मात्रा नहीं दिखेगी। देखिए आपको गोभी एकदम सूखा बारीक नज़र आ रहा होगा। चलिए हमारी स्टफिंग भी तैयार हो चुकी है। एक बार हम अपने आटे को चेक कर लेते हैं। 10 से 15 मिनट हो चुकी हैं, आटा भी हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। अब इस पर थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसको हम अच्छे से एक स्मूथ डो बनाएंगे। इस तरह से इस पर ऑयल लगाकर 2 से 3 बार इसको हम अच्छे से मसल मसल कर एक सा कर लेंगे। जितना अच्छा हमारा आटा होता है पराठे भी हमारे उतने अच्छे एकदम चिकनी बनकर आते हैं, कहीं से भी ये फटते नहीं हैं। इसी तरह से इसको हमने 3 से 4 बार अच्छे से मसल कर एक सा कर लिया है। अब थोड़ा सा इसमें हम सूखा आटा निकालेंगे जो हमें पराठा बेलने में हेल्प करता है। चलिए इसकी भी हमें नॉर्मल साइज़ की लोइयाँ तोड़नी है, ना ज़्यादा बड़ा रखना है पराठा, ना ज़्यादा छोटा रखना है। इस तरह से आप इसकी एक नॉर्मल साइज़ की लोई बनाइए। ऐसा नहीं है स्टफिंग भरनी है तो हमें इसका आटे की लोई भी हमें ज़्यादा लेनी है, नहीं। आप एक बार इस तरह से इसकी स्टफिंग भरकर बनाकर देखिएगा, जिस तरह से मैंने आज भरी है। बस इस तरह से आज हम इसको हम थोड़ा सा बेलकर बीच में भरकर नहीं बनाएंगे। इस तरह से हमें पूरा एक पराठे की साइज़ का बेल लेना है। थोड़ा सा इस पर हम आटा लगाते हैं जिससे कि हमारा ये पराठा बेलने में चिपके नहीं। ना ज़्यादा मोटा बेलना है ना ज़्यादा पतला। देखिए इसका साइज़ हमें इस तरह से रखना है कुछ, और ना ही हमने इसको पतला करा है। इसको बेलने के बाद इसके ऊपर हमने जो स्टफिंग बनाई थी इसको हमें बीच के पार्ट में रखना है। एक चम्मच स्टफिंग हम अपने एक पराठे में डालेंगे और आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैंने इसमें 2 चम्मच स्टफिंग डाली है और इस तरह से थोड़ा सा फैला दिया है। अब इसको हमें पहले एक साइड से फोल्ड करना है, उसके बाद हम इसे दूसरी साइड से फोल्ड करेंगे और एक बार दोनों साइड से इस तरह से फोल्ड करके अच्छे से दबा देना है। इस तरह से आप गोभी के पराठे बनाइए, आपके पराठे फटेंगे भी नहीं और ना ही जो इसकी स्टफिंग भरी है हमने वो बाहर निकल कर आएगी। थोड़ा सा आटे में इसको हमने फोल्ड कर लिया है जिससे कि ये बेलने में आसानी रहे। चारों तरफ से इसी तरह से हमें इसको हल्का हल्का दबाकर बेल लेना है। ऐसा नहीं है बीच में से ये मोटा रहे या साइड से मोटा रह जाए। थोड़ा सा आटा हम और डाल देते हैं ऊपर जिससे कि ये फटने के कोई चांस ही नहीं रहते हैं इसके।
इस तरह से थोड़ा थोड़ा चारों तरफ से आप इसको अच्छे से बेल लीजिए। देखिए गोल राउंड शेप में, ट्रायंगल शेप में आपने कई बार पराठे बनाए होंगे। इस तरह से आप एक बार स्क्वायर शेप में आज हमने गोभी के पराठे बनाए हैं, इस तरह से आप ज़रूर बनाकर देखिएगा। आपको पराठा देखिए पीछे से भी हमारा पराठा एकदम परफेक्ट है, कहीं से भी इसकी स्टफिंग निकली नहीं है, ना ही पराठा हमारा कहीं से फटा है। इसी तरह से हमने पराठे को अच्छे से बेल लिया है। चलिए तवे को भी हमने अच्छे से गर्म कर लिया है, ज़रा सा ऑयल लगा देती है जिससे कि पराठे में एक अलग रौनक आती है नीचे से। और गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे। एक बार इसको चेंज कर देते हैं। देखिए कितना अच्छा एकदम परफेक्ट कलर आया है। एक चम्मच ऑयल डालेंगे इस पर हम। बस देखिए गोभी के भरे हुए पराठे में हमने ज़्यादा ऑयल का यूज़ नहीं किया है। और इसी तरह से हल्के हल्के इसको प्रेस करेंगे और एक चम्मच घी हम दूसरी साइड से डालेंगे। गैस के फ्लेम को आप मीडियम रखिएगा, ना ज़्यादा हाई रखना है ना ज़्यादा स्लो रखना है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिसका हमें ध्यान रखकर खाना बनाने में हमारी खाने का टेस्ट एकदम अच्छा आता है और चीज़ हमारी एकदम देखने में बढ़िया लगती है। देखिए कितना अच्छा इसका एकदम कलर आया है। इसी तरह से इसको चारों तरफ से आप अच्छे से दबा दबा कर सेक लीजिए। इसी तरह से हम एक बार इसको फिर दूसरी साइड से चेंज करेंगे। आपको देखने में ही लग रहा होगा जो हमने इसका परत का बनाया है, इसकी साइड से आपको किनारे भी दिख रही होंगी। जो हमारी परत हमने फोल्ड कर कर मोड़ी थी वो भी हमारी एकदम बढ़िया लग रही है देखने में। और इसी तरह से पराठे हमारे एकदम क्रिस्पी बनते हैं। इसी तरह से इसको आप मीडियम गैस पर हल्का हल्का दबाकर सेकते रहिए। पराठा आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, आप कितना क्रिस्पी करारा खाना चाहते हैं। मैंने इसको ना बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनाया है और ना ज़्यादा सॉफ्ट बनाया है, जो एकदम परफेक्ट मीडियम बनता है उतना ही मैंने इसको सेका है। देखिए हमारा पराठा एकदम परफेक्ट सेक कर तैयार हो चुका है। चलिए इसको हम एक प्लेट में निकालते हैं। देखिए देखने में ही पराठे हमारे एकदम परफेक्ट लग रहे हैं, एक भी स्टफिंग हमारी बाहर नहीं आई है ज़रा सी भी। आप इसको एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स पर लिखकर ज़रूर बताइएगा आपको आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी। इसी तरह से आप मेरे चैनल पर आते रहिए और मेरी नई नई वीडियो को देखते रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.